जय माता दी दोस्तों, KhushJivan के यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवरात्रि के पहले दिन किस देवी की पूजा होती है और किस तरह से देवी की पूजा करते हैं। तो चैत्र और शारदीय नवरात्र जो होते हैं उसमें पहले दिन Maa shailputri की पूजा होती है। हिंदू धर्म में मान्यता है कि घट स्थापना के बाद Maa shailputri की पूजा करने से सुयोग्य वर की प्राप्ति होती है। आगे आपको बताते हैं Maa shailputri कौन है। नवरात्रि के पहले दिन Maa shailputri की पूजा की जाती है। माता शैलपुत्री हिमालय की पुत्री है, इस वजह से माँ के इस स्वरूप को शैलपुत्री कहा जाता है। Maa shailputri की पूजा कैसे करें? Maa shailputri की पूजा की शुरुआत इस प्रकार कर सकते हैं। सबसे पहले सुबह उठकर स्नान करें। स्नान करके घर के अंदर गंगा जल का छिड़काव करें और घर को शुद्ध करें। फिर Maa shailputri की तस्वीर स्थापित करें और उसके नीचे लकड़ी की चौकी पर लाल वस्त्र बिछाएं। चौकी के ऊपर केसर से स लिखें। Maa shailputri को सफ़ेद वस्त्र या सफ़ेद फूल अर्पण करें और सफ़ेद दूध की मिठाई का भोग लगाएं। Maa shailputri के सामने घी का दीपक जलाएं। दीपक जलाने के बाद ॐ शैलपुत्रये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। लाल पुष्प लेकर Maa shailputri का ध्यान करें। मंत्र के साथ ही हाथ में पुष्प माँ की तस्वीर के ऊपर छोड़ दें। ऐसा कहा जाता है कि Maa shailputri की पूजा करने से कुंवारी कन्याओं को कन्याओं को सुयोग्य वर की प्राप्ति होती है। आगे बात करते हैं कि Maa shailputri का शुभ रंग कौन सा है और किसका भोग माँ को लगाएं। Maa shailputri को सफ़ेद रंग बहुत ही पसंद है, अतः माँ की पूजा करते समय सफ़ेद रंग का कपड़ा पहने और सफ़ेद रंग की मिठाइयों का माँ को भोग लगाएं। Maa shailputri को दूध से बनी सफ़ेद मिठाइयाँ या रसगुल्ले का भोग भी आप लगा सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले लाइक करें और अधिक अधिक से अधिक इसको शेयर करें। और अगर आप रोज़ का राशिफल और महीने का राशिफल देखना चाहते हैं तो हमारे KhushJivan की राशिफल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं रोज़ का राशिफल अपने फ़ोन पे। Thank you, धन्यवाद, खुश रहें, जय माता दी दोस्तों।